नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस YouTube चैनल Hindi Law में। दोस्तों मैं हूं Advocate Manjeet Tripathi. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि पुराने से पुराने वसीयत को कैसे कैंसिल करा सकते हैं। दोस्तों आपको पता होगा कि संपत्ति का हस्तांतरण या तो वसीयत के द्वारा होता है या सेल डीड के द्वारा होता है या फिर गिफ्ट डीड के द्वारा होता है। तो इस प्रकार से अगर आपके अपने पिता से या फिर अपने किसी भी गार्जियन से कोई भी वसीयत प्राप्त हुई है और उस वसीयत में आपका नाम नहीं है, यानी कि वसीयत के साथ छेड़छाड़ की गई है, तो आप ऐसे वसीयत को कैसे चेंज करा सकते हैं, कैसे कैंसिल करा सकते हैं और कैसे अपना दावा दाखिल कर सकते हैं, अपना अधिकार ले सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति ने गलत तरीके से आपके भाग को वसीयत करके मर गए हैं तो कैसे आप अपने उस भाग को बचा सकते हैं। दोस्तों देखिए, वसीयत एक ऐसा पत्र होता है जिसके माध्यम से अगर आप प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो वह जो वसीयत करता होता है उसकी अपनी संपत्ति होनी चाहिए। वसीयत हमेशा अपनी संपत्ति का होना चाहिए, दूसरे की संपत्ति का आप वसीयत नहीं कर सकते हैं। लेकिन आज का जो समय है वो काफ़ी बदल गया है। लोग लालच और प्रॉपर्टी की लालच में दूसरे के हक को भी मार लेते हैं और साथ ही साथ दूसरे की संपत्ति का वसीयत करके चले जाते हैं। लेकिन जब बाद में उस व्यक्ति की मृत्यु होती है और बाद में जब वसीयत उनके बेटे को मिलने वाली होती है, यानी कि बच्चों को मिलने वाली होती है, तो वहाँ पे फिर डिस्प्यूट होते हैं, फिर वहाँ पे समस्याएं उत्पन्न होती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे और साथ ही साथ supremecout के एक बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट के बारे में बात करेंगे, जिसमें ये बताया गया है कि अगर वसीयत बहुत पुरानी भी है तो भी कैसे उस वसीयत में जो हकदार हैं अगर उनको हिस्सा नहीं मिला है तो भी वो अब कैसे हिस्सा ले सकते हैं। अगर वसीयत के साथ छेड़छाड़ की गई है तो कैसे उस वसीयत को चैलेंज किया जा सकता है, कैसे वसीयत को रद्द कराया जा सकता है और कैसे अपने अधिकार को वापस लिया जा सकता है। साथ ही साथ अगर किसी व्यक्ति ने द्वेषपूर्ण भावना से अपने भाई के संपत्ति का भी वसीयत कर दिया है और बाद में उस भाई को पता चलता है कि हमारी संपत्ति का भी वसीयत हुआ है, तो कैसे हम अपनी संपत्ति को बचा सकते हैं। दोस्तों चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी चैनल पे कोई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वसीयत का मतलब होता है कि किसी भी संपत्ति को दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफ़र करना अपनी मृत्यु के बाद। मान लीजिए कि राम ने अपनी संपूर्ण संपत्ति को अपने तीन बेटों को वसीयत कर दी है, तो वसीयतकर्ता के जीवन काल में तब तक तो वसीयत एग्जीक्यूट नहीं होगी तब तक वो संपत्ति उन लोगों को नहीं मिलेगी। लेकिन जैसे ही राम की मृत्यु होती है तो उनके तीन बेटों को वह संपत्ति बराबर बराबर चली जाएगी, जिस प्रकार से राम ने लिखा होगा। उस वसीयत में पूरी डिटेल लिखी होती है कि संपत्ति के कौन सा भाग किसको जाएगा, कौन सा भाग किसको नहीं जाएगा। तो संपत्ति में जब भी वसीयत होती है तो वसीयतकर्ता के सामने दो गवाह होते हैं, उनका एडवोकेट होता है। तो यहाँ पर बहुत ही जालसाजी होती है आज के समय में। जब वसीयतकर्ता की मृत्यु हो जाती है तो संपत्ति का जब बंटवारा होता है तो वहाँ पर बच्चे आपस में लड़ने लगते हैं और गलत तरीके से फिर उस वसीयत में छेड़छाड़ कर देते हैं। तो supremecout ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट दिया था, जिस जजमेंट का नाम है ललिताबेन जयंतीलाल पटेल वर्सेस परगनाबेन जमादास कटारिया। दोस्तों, supremecout ने इस जजमेंट के माध्यम से एक बहुत ही लैंडमार्क आधार तैयार किया है, बताया है, इसमें सहूलियत दी है कि अगर वसीयत में छेड़छाड़ की गई है और वसीयत में कुछ ऐसे आधार हैं जिन आधार पे वसीयत को कैंसिल कराया जा सकता है। सबसे पहले तो वसीयत में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। वसीयत के हर पेज पे वसीयतकर्ता का हस्ताक्षर होना चाहिए। साथ ही साथ वसीयतकर्ता के सामने जितने भी गवाह हैं उन गवाहों का भी सिग्नेचर और अंगूठे का निशान उस वसीयत के हर पन्ने पे होना चाहिए। साथ ही साथ वसीयतकर्ता के समक्ष जो वसीयतकर्ता के अधिवक्ता हैं उनका भी सिग्नेचर और अंगूठे का निशान हर पन्ने पे होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता है तो ऐसे वसीयत को कैंसिल कराया जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसको चैलेंज किया जा सकता है आपके सिविल कोर्ट में। और जिसमें कि स्पेशल रिलीफ एक्ट 1963 का सेक्शन 31 ये कहता है कि गलत तरीके से कोई भी प्रॉपर्टी अगर ट्रांसफ़र की गई है तो उसको चैलेंज कराया जा सकता है और प्रमाणित और सबूत के साथ पेश करने पे अगर ये सिद्ध पाया जाता है कि जो वसीयत हुई है अगर वो गलत है तो उसको वह कैंसिल हो सकता है। साथ ही साथ अन्य आधारों को भी हम आपको बताते हैं। दूसरा जो सबसे मुख्य आधार यह है कि जो वसीयत है उसको सही से पढ़ा जाए तो इसमें जो इंटेंशन होता है, जो इरादा होता है, जो वसीयतकर्ता का इरादा होता है वो क्या है। क्या वो जानबूझ करके ऐसा वसीयत बनाना चाहता था या उसके हर पेज पे कुछ न कुछ डिफरेंस पाया जाता है। पहले पेज पे कुछ अलग लिखा हुआ है, दूसरे पेज पे कुछ अलग लिखा हुआ है। तो अगर इसको ये देखा जाता है कि अगर जो इरादा है वसीयतकर्ता का, जो उद्देश्य है वसीयत करने का, अगर वह हर पन्ने में चेंज होता है तो इसको इंडियन एविडेंस एक्ट के सेक्शन 14 और 15 में जो इंटेंशन बताई गई है उसके अकॉर्डिंग इसको जांचा और परखा जाएगा, सबूत के साथ पेश किया जाएगा। अगर इसमें कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो ऐसे वसीयत को कैंसिल कराया जा सकता है। अगर वसीयत ऐसे व्यक्ति के द्वारा किया गया है जैसे कोई माइनर व्यक्ति है, यानी कि जो 18 साल की कम उम्र का व्यक्ति है, जो कानूनी रूप से अभी बालिग नहीं हुआ है, अगर ऐसा कोई व्यक्ति अपनी संपत्ति का अगर वो वसीयत करता है तो ऐसे वसीयत को कैंसिल किया जा सकता है।
उसके बाद जो मेन आधार बताया गया कि अगर कोई पागल व्यक्ति है और धोखे से किसी व्यक्ति ने उसकी संपत्ति का वसीयत करा लिया है तो भी ऐसे वसीयत को कैंसिल कराया जा सकता है। अगला आधार यह है कि गैर कानूनी तरीके से फर्जी दस्तावेज तैयार करके जो वसीयत तैयार की गई है उस पर गलत तरीके से प्रभाव में लेकर के, धमकी से या प्रलोभन दे करके अगर वो विल तैयार की गई है, वो दस्तावेज तैयार किया गया है, तो ऐसे आधार पे भी ऐसे वसीयत को कैंसिल कराया जा सकता है। अगर वसीयतकर्ता के द्वारा गलती से अपने भाई के या किसी दूसरे व्यक्ति के संपत्ति का वसीयत कर दिया गया है तो जितने संपत्ति का वसीयत किया गया है, यानी कि भाई के शेयर के जितने भी हिस्से को वसीयत में लिखा गया है उतने हिस्से को भी चैलेंज किया जा सकता है और उसको कैंसिल कराया जा सकता है। लास्ट में जो सबसे मेन आधार बताया है supremecout ने कि अगर परिवार के सदस्यों को इस पर सेटिस्फैक्शन नहीं है, अगर वो चैलेंज करना चाहते हैं और वो सिद्ध कर देते हैं कि यह फर्जी दस्तावेज है, फर्जी तरीके से इस वसीयत को तैयार किया गया है, तो भी ऐसा संभव है कि इस वसीयत को कैंसिल कराया जा सकता है। दोस्तों, इस प्रकार से supremecout ने अपने महत्वपूर्ण जजमेंट में इस प्रकार के वसीयत को कैंसिल करने का आधार बताया है। तो अगर आपके पास भी ऐसी कोई समस्या है जिससे कि आपको ऐसा लगता है कि आपके पास भी जो वसीयत आई है या आपके पिता के द्वारा या किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा जिससे वसीयत के माध्यम से आपको अगर वो संपत्ति मिल रही है और उसमें संपत्ति नहीं मिली है जो वसीयत है, और उसमें आपको लगता है कि आपके भाइयों ने छेड़छाड़ की है या फिर आपके चाचाओं ने छेड़छाड़ की है, तो आप ऐसे वसीयत को अपने सिविल कोर्ट में जाकर के चैलेंज कर सकते हैं और स्पेशल रिलीफ एक्ट 1963 के सेक्शन 31 के अंतर्गत दिए गए प्रावधानों के अंतर्गत इसको आप रद्द करवा सकते हैं। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर प्रदान करिएगा। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।